व्हाट्सअप दोस्तों, मेरा नाम रविशंकर है और स्वागत आपका मेरे चैनल Ravi Blogs Tech में। तो दोस्तों, गूगल क्रोम आप सभी लोग में से मेजॉरिटी लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते होंगे गूगल क्रोम को। क्यों ना यूज़ करो? क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर वेब ब्राउज़र है। तो आप लोगों का अगर फ़ोन है तब आप फ़ोन में भी यूज़ करते होगे या फिर पीसी या फिर कहीं पे भी आप गूगल क्रोम यूज़ करते होगे। एक बहुत ही ज़्यादा one of the most popular web browser है। पर दोस्तों, one of the most popular web browser के साथ साथ ये दोस्तों one of the most dangerous web browser भी है। जी हाँ, अभी अभी एक report निकल के आई है और जिसका नाम है दोस्तों वाई टी डी report निकाल के लाती है हर साल वेब ब्राउज़र्स के बारे में। तो उसी report में पता चला है कि दोस्तों गूगल जितने भी ब्राउज़र्स हैं उनमें से बहुत ही ज़्यादा वर्नेबिलिटीज़ हैं इसमें। और वर्नेबिलिटीज़ मतलब आप लोगों को नहीं पता है तो मैं बता दूं, उसमें बहुत सारा प्रॉब्लम्स है। तो अगर आप लोग गूगल क्रोम यूज़ करते हो तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा रिस्क बना रहेगा। आ, तो दोस्तों बात करूँ, मैं बताता हूँ दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले चार्ट की मदद से। जैसे कि आप लोग ये चार्ट देख सकते हो वाई टी डी का ट्वेंटी ट्वेंटी टू का जो लिस्ट लिस्ट जो सबसे वर्नेबल browsers है उन सभी का लिस्ट आप लोग जैसे कि देख सकते हो। सबसे नंबर वन में दोस्तों गूगल क्रोम ही आता है, इसमें बहुत ही ज़्यादा वर्नेबिलिटीज़ हैं। और बाकी सब जो ब्राउज़र है सेकंड नंबर पे फायरफॉक्स, उसके बाद एज, ऐसे ऐसे आते रहता है। तो और फिर भी एज का उतना ज़्यादा भी नहीं है। एज अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हो तो एज अगर आप मतलब इस्तेमाल कर सकते हो। और सबसे कम देखा जाए तो वो दोस्तों ओपेरा का है और ये बिल्कुल उसी ऑर्डर में है जिस ऑर्डर में इनके पॉपुलैरिटी है। तो सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर है वही सबसे ज़्यादा वनरेबल भी है। तो आप लोगों को अगर सेफ़ रहना है तो आप लोगों को या तो ओपेरा और या तो माइक्रोसॉफ्ट एज, ये दोनों में मैं शिफ्ट करूँगा, मतलब आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि अगर ये अगर आप लोग अपने डेटा को सेफ़ रखना चाहते हो, खुद को सेफ़ रखना चाहते हो तो इन दोनों में आप शिफ्ट कर सकते हो। और अगर आपके पास सफारी है, मतलब मैक, सफारी मैक के लिए होता है, तो अगर आपके पास मैक है या फिर आईफोन है तो वो आप यूज़ कर सकते हो। आप लोग ज़्यादा सेफ रहोगे गूगल को क्रोम के कंपेयर में। और गूगल क्रोम में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा सिक्योरिटी फ्लॉज है। अगर आपके डेटा वगैरह लीक हो सकती है बहुत ही ज़्यादा ईजिली, आपका प्राइ प्राइवेसी वगैरह भी लीक हो सकता है, तो बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है अभी करेंटली गूगल क्रोम। और जी हाँ, मैं जानता हूँ कि ये दोस्तों जो कंपनी है गूगल क्रोम का, गूगल जो कि वो one of the biggest company है पूरा वर्ल्ड में, फिर भी दोस्तों उसमें बहुत ज़्यादा फ्लॉज है क्योंकि इसके जो नंबर ऑफ़ यूज़र्स है वो कुछ ज़्यादा ही हाई है, तो गूगल उतना ज़्यादा मेंटेन नहीं कर पाता है, मतलब सिक्योरिटी अपडेट्स नहीं ला पाता है, ला भी पाता है तो वो उतने ज़्यादा अच्छे नहीं, इफेक्टिव नहीं होते हैं। तो अगर आप लोगों को सेफ रहना है तो दोस्तों आप ये सभी वेब ब्राउज़र्स में शिफ्ट कर सकते हो। तो यही दोस्तों एक सिक्योरिटी अपडेट था आप लोगों को बताने के लिए। तो ये आप लोग मुझे बताओ कि आप लोग इनमें से कौन सा ब्राउज़र यूज़ करते हो, आ, कमेंट में ज़रूर बताना ये बात दोस्तों। तो वेल दोस्तों इतना ही था इस वीडियो में, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई। अगर पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करना और कमेंट में बताना अपनी ओपिनियन इस वीडियो के बारे में, मेरे बारे में।
और कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं हर एक क्वेश्चन की रिप्लाई ज़रूर करता हूँ। और शेयर करो इस वीडियो को सभी के साथ। और चैनल पर नए आए हो तो चैनल के सब्सक्राइब बटन को दबाकर तोड़ डालना, क्योंकि मैं ऐसे latest tech updates in detail daily लेकर आता हूँ, जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं चाहोगे मिस करना। और दोस्तों लोग बहुत ही ज़्यादा करीब है टू के सब्सक्राइबर्स के लिए, जैसे कि आप लोग स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हो, तो जल्दी सब्सक्राइब कर दो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।